देखिए, यूं तो कहने के लिए इस दुनिया में करोड़ों से भी ज्यादा लोग हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो आपके दिल और दिमाग पे हावी हो जाते हैं, जिनको अगर आप एक बार देख लो ना, बार बार उन्हीं को देखने को मन करता है, उनकी हर बातों के बारे में सोचने को मन करता है, उनकी हर अदाएं, उनकी हर बात, उनकी हर सोच, हर दृष्टिकोण आपको स्पेशल लगने लग जाता है। और ऐसा क्यों होता है पता है? क्योंकि उन्होंने जाने अनजाने में कुछ आदतों को अपनाया होता है। अगर आप इन आदतों के बारे में जानना चाहते हो तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही स्पेशल होने वाला है, क्योंकि आज इस वीडियो में मैं आपके साथ ऐसा ही सात आदतों के बारे में बात करूंगा जिनको अपनाकर आप भी अपने दोस्तों के अंदर एक स्पेशल छवि बना सकते हो अपने लिए। आप भी हजारों के भीड़ में अलग दिख सकते हो, अपने आप को एक अलग ऊंचाई पे लेके जा सकते हो, अपने व्यक्तित्व में एक अलग निखार लेके आ सकते हो। तो इसीलिए चलिए बिना समय नष्ट करते हुए, बिना किसी भेदभाव के वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले आपको एक रिक्वेस्ट करता हूं मैं, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आने वाले भविष्य में जो कोई भी रोचक, वैल्यूएबल, इंफॉर्मेटिव कंटेंट मैं आप लोगों के लिए कष्ट करके बनाऊं वो आप तक कंप्लीटली फ्री में सबसे पहले पहुंचे। सब्सक्राइब कर लिए हो तो चलो शुरू करते हैं। पहली आदत जो प्रभावशाली व्यक्तियों में सबसे ज्यादा देखा गया है वो ये है कि they are self responsible and productivity oriented. Self responsible बोले तो देखो, कई सारे लोगों को मैं जानता हूं, कुछ भी हो जाए वो लोगों के ऊपर दोषारोपण करना शुरू कर देता है कि मेरे मम्मी पापा ही मेरे को मान नहीं रहे थे, मेरे को पैसा नहीं दे रहे थे, इसलिए मैं व्यापार नहीं कर पाया, मम्मी पापा सपोर्ट नहीं कर रहे थे, इसलिए मैं पैशन फॉलो नहीं कर पाया, मेरे घर में ना बहुत सारे दिक्कत आता है, प्रॉब्लम आता है, इसीलिए मैंने अपने सपनों को चेज नहीं कर पाया। ऐसे जो ब्लेमिंग करता रहता है ना, वो अपना व्यक्तित्व खो देता है, अपना प्रभाव को मिटा देता है। इसी कारण जो कुछ भी अपने साथ हो रहा है ना, उसका जिम्मेदार आप खुद हो। इसको मानो और इसको अपनाओ कि भाई मेरा जीवन, मेरा सिद्धांत मुझे ही लेना है, मुझे ही करना है, कोई मुझे सफल बनाने के लिए जिम्मेदार नहीं है। जिस दिन मैं सफल बनूंगा या फिर मैं असफल बनूंगा, उसका पूरा क्रेडिट, पूरा जो जिम्मा है ना, मेरे को खुद को लेना है। ये जो सेल्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना है ना, ये कंधों को और ज्यादा मजबूत करता है। हो सकता है आपको लग रहा है कि भाई आपके कंधे इतना शक्तिशाली नहीं है, इतना सामर्थ्यवान नहीं है। लेना शुरू करो जिम्मेदारी, आपकी कंधे मजबूत होना शुरू हो जाएगा। दूसरी चीज उसी के अंदर जो आता है वो है प्रोडक्टिविटी ओरिएंटेड। बोले तो क्या, देखो बहुत सारे लोगों को मैं जानता हूं जो समय ओरिएंटेड होता है, कोटा ओरिएंटेड होता है। बोले तो आपको आठ घंटा काम करने के लिए पैसा देते हैं हम, तो आठ घंटा काम करने का। ये जो लोग बोलते हैं या फिर जो ऐसे सोचकर काम भी करते हैं, दोनों ही अपना वैल्यू, अपना मूल्य, अपना प्रभाव घटा दे रहे हैं। ऐसा क्यों है? देखिए, मैं किस लिए जाना जाता हूं, मैं अच्छा क्वालिटी डिलीवर कर पा रहा हूं, मैं रिजल्ट्स डिलीवर कर पा रहा हूं, मैं प्रोडक्टिव हूं, इस कारण मैं जाना जाता हूं। अगर मैं आपको सही से ज्ञान नहीं दे पाऊं, अगर मैं आपको समझा ना पाऊं, अगर मैं अपना वैल्यू अब तक पहुंचा ही नहीं पाऊं, अगर बस मैं सात घंटा ऐसे ही बैठा रहता हूं और बकबक बकबक करता, मैं वैल्यू क्या दे रहा हूं, इसके हिसाब से मेरा मूल्यांकन होता है, इसी के हिसाब से मेरा वजूद होता है, मेरा प्रभाव होता है। जिस दिन आप क्वालिटी रिजल्ट्स प्रोड्यूस करना सीखोगे, प्रोडक्टिव काम करोगे, भाई रिजल्ट्स ही आया। आप दो घंटा पढ़ाई करते हो, आप आठ घंटा पढ़ाई करते हो, घंटा मैटर नहीं करता। मैटर करता है कि आप उस सब्जेक्ट को सीखे हो कि नहीं, ज्ञात हुआ कि नहीं, इसको आप परीक्षा में लिख सकते हो कि नहीं, अपने वास्तविक जीवन में इंप्लीमेंट कर सकते हो कि नहीं। If yes then आप अगर आध घंटा आधा घंटा पढ़ के भी नहीं इसको कंप्लीट कर पा रहे हो ना, it's good to go, आप जा सकते हो।
ये प्रोडक्टिव है, इसी से आपकी वैल्यू बनता है, इसी से आपको वो प्रभाव बनता है। अब दूसरी आदत जो प्रभावशाली व्यक्तियों के अंदर सबसे ज्यादा देखा गया है वो ये है कि वो शुरू ही करते हैं कोई भी काम को खत्म करने के लिए। बहुत सारे लोगों को मैं जानता हूं जो काम को शुरू करते हैं, एक दिन करते हैं, दो दिन करते हैं, एक हफ्ते करते हैं, दो हफ्ते करते हैं, ऐसे करके एक महीने भी कर लेते हैं, लेकिन उसके बाद उनको लगता है भाई समय बदल गया है, अब कुछ अलग करते हैं, कुछ इसमें मजा नहीं आ रहा है, तो इस कारण वो कुछ अलग करते हैं। और ऐसे करते हुए जीवन में हर पड़ाव में वो इधर से इधर, इधर से इधर, इधर से इधर, ऐसे करते करते चलते जाते हैं। जैसे समय आगे बढ़ता है ऐसे ही उनको लगता है कि और नई चीज इंतजार कर रहे हैं हमारे लिए, हम उसे करते हैं और वहां पर हम सफल हो जाएंगे। लेकिन घंटा लोगों का विश्वास तो वो तोड़ ही रहा है, साथ ही साथ अपना खुद का जो विश्वास है ना उसको भी वो तोड़ रहा है। अपने अंदर से जो आत्मा है ना वही कहेगा भाई तू किसी एक चीज के प्रति कमिटेड हुआ था कभी? कभी तूने सोचा है कि किसी चीज को खत्म करने के लिए करना है? नहीं, तूने बस करने के लिए, मजे मारने के लिए कर रहा था। यह आत्मा बोलता है अंदर से, और इसी जगह में वो विफल हो जाता है। उसकी प्रभाव लोगों में भी नहीं रहता है और खुद के अंदर भी नहीं रहता। इस कारण जो भी काम को पकड़ना है पहले सोच लो, बहुत सोच लो कि भाई काम को करना है कि नहीं, और अगर करना है गो ऑल इन, पूरा पूरा समर्पित हो जाइए, डेडिकेशन के साथ लगा रहिए जब तक उसको सफल ना कर दीजिए आप, ठीक है। इसी चीज को अपनाइए, आप भी बहुत जल्दी प्रभाव विस्तारकारी पर्सनालिटी का अधिकारी बन जाओगे। प्रभावशाली व्यक्तियों के अंदर तीसरी आदत जो सबसे ज्यादा देखा गया है वो ये है कि दे प्रायोरिटाइज देयर टास्क. देखिए वो लोग हम्बल होता है, पोलाइट होता है, लेकिन इसका अर्थ ये नहीं कि कोई भी व्यक्ति कुछ भी बोल दे और वो सारे बातों को सुनने लग जाए। नहीं, उनके पास एक गोल होता है, लक्ष्य होता है कि मुझे इसको अचीव करना है। उसको अचीव करने के लिए जो कोई भी काम करना है उसको पहले प्रायोरिटाइज करता है ये, क्योंकि वो उसके लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। तो आप ही के जीवन में ऐसा भी कुछ गोल होगा जिसको आप पूरा नहीं किए हो, उसको पूरा करने के लिए अपना सारा ध्यान इकट्ठा कर दो और उसको प्रायोरिटाइज करो। सबसे पहले उसको ही रखो प्रायोरिटी नंबर वन में, उसको अचीव करो, उसके बाद बाकी सारे काम को करो, तो आपका भी प्रभाव धीरे धीरे बढ़ना शुरू हो जाएगा। चौथी आदत जो प्रभावशाली व्यक्तियों में सबसे ज्यादा देखा जाता है वो ये है कि they always build a win win relationship. देखिए मैं भी जीत रहा हूं, तुम भी जीत रहे हो, आप भी जीत रहे हो, ऐसा वाला अगर सिचुएशन होगा तो एक दूसरे को हम सहायता कर सकते हैं। लेकिन अगर हम हमेशा आपसे मदद मांग रहे हैं, भाई मेरे को सहायता कर दो, भाई मेरे को सहायता कर दो, या फिर आपको बार बार डोमिनेंस कर रहे हैं, भाई तेरे से कुछ नहीं होता, मैं तुझे सहायता कर रहा हूं, भाई तू चुपचाप ले और मैं जो कह रहा हूं चुपचाप सुन, ऐसा अगर मैं करूंगा मेरा रिलेशन टूट जाएगा, बिखर जाएगा। ऐसा मैं नहीं चाहता हूं, क्योंकि मैं जानता हूं रिलेशन का बेस होता है भरोसा, विश्वास, समानता। अगर समानता नहीं होगी चीजें काम नहीं करेगा। तो इसीलिए विन विन सिचुएशन क्रिएट करना है, मैं भी कुछ दे रहा हूं, आप भी कुछ दो, ऐसे करके एक संबंध बनता है और उसी के चलते लॉन्ग टर्म हमारा जो टीम बनता है, हमारा जो पर्सनल रिलेशनशिप बनता है, वो सारे हमको और ज्यादा हेल्प करता है आगे बढ़ने में। और इसी के चक्कर में कि भैया आप भी सहायता करो, मैं भी सहायता कर रहा हूं, इसी के चक्कर में उनमें आपका प्रभाव और उनका प्रभाव आप में विस्तार होता रहता है। प्रभावशाली व्यक्ति बनना है ना तो लोगों को सहायता करो और सहायता मांगो, यानी कि विन विन सिचुएशन क्रिएट करना शुरू कर दो। प्रभावशाली व्यक्तियों में पांचवी आदत जो सबसे ज्यादा देखा जाता है वो ये है, they are good at communication. Communication का अर्थ होता है वार्तालाप करना।
एक व्यक्ति के साथ वार्तालाप करो या फिर व्यक्ति समूहों के साथ, यानी कि एक से ज्यादा व्यक्तियों के साथ। करना क्या है, पहले सुनना है दिल खोल के अच्छे से, वो कहना क्या चाह रहा है, उनकी दृष्टिकोण क्या है, वो किस प्रॉब्लम में फंस गया है, वो कहां पर रुक गया है, कहां पे अटक गया है, उसकी प्रॉब्लम्स कहां पे हैं, उसको समझना है। एक अच्छा श्रोता बनना पड़ेगा पहले। उसके बाद उनकी प्रॉब्लम्स को सुनने के बाद आपको उनको डायरेक्टली समाधान ऐसे नहीं देना है जैसे कि मानो आप जैसा कह रहे हो वही सही, बाकी सब गलत। नहीं, ऐसा नहीं कहना है। उनको सिद्धांत लेने का मौका दो, उनको उत्तर देने की मौका दो, आप प्रश्न पूछो, उनको सिचुएशन समझा दो बेहतरीन रूप में। वो जहां पे प्रॉब्लम में अटक रहे उस प्रॉब्लम को दिखा दो। आपको सॉल्व नहीं करना है, आपको उसको समझाना है, भाई आप ही कर सकते हो। और ये चीज जिस दिन आपने कर लिया ना, उस दिन आपकी प्रभाव कई गुना बढ़ जाएगा। ऐसा क्यों है? देखिए, कोई व्यक्ति को अगर आप जबरदस्ती सिखाओगे, समझाओगे, वो प्रभाव ज्यादा दिन नहीं टिकेगा, कुछ पल का नहीं होगा, दो दिन बाद वही आपके अगेंस्ट खड़ा हो जाएगा। ये प्रभाव नहीं होता। प्रभाव वो होता है जो दिल से किया जाता है, सहायता की मंशा से किया जाता है, जो लोगों को अच्छे आगे बढ़ाने से, अच्छे रूप से आगे बढ़ाने से किया जाता है। प्रभाव ऐसे विस्तार किया जाता है। भाई आप लोगों को सही दिशा में लेके जाओगे, लोगों को सहायता करोगे, लोगों की प्रॉब्लम को समझोगे, तभी जाके प्रभाव बनेगा। You have to be a good communicator. आपको बातों को समझना पड़ेगा और बातों को समझाना भी पड़ेगा। इसको करिए और अपना प्रभाव को बढ़ाते चले जाइए। प्रभावशाली व्यक्तियों की छठी आदत जो सबसे ज्यादा देखा गया है वो ये है, they don't believe in competition, they believe in collaboration. इसका अर्थ क्या है? देखिए, कंपटीशन का अर्थ होता है एक दूसरे के साथ प्रतिस्पर्धा करना, यानी कि मैं कुछ अच्छा कर सकता हूं, तुम भी कुछ अच्छा कर सकते हो। तो इसको हम पॉजिटिवली ना देख के ये देखेंगे, भाई तुम क्यों अच्छा करोगे, भाई मैं तुमसे ज्यादा अच्छा करूंगा। इसलिए नहीं कि मैं कितना कर सकता हूं ये देखना चाहता हूं, इसलिए नहीं, बस इसलिए ताकि आप जो आपके मेरे सामने हो ना, जो मेरे साथ प्रतिस्पर्धा कर रहे हो या मेरे ही फील्ड में हो, उसको नीचा पहुंचाना है। ये वाला माइंडसेट, ये जो हाईली इफेक्टिव पर्सन है ना, जो जो प्रभावशाली व्यक्ति है ना, उसको पसंद नहीं है। उनका मानना यह है कि भाई अगर तुम भी मेरे फील्ड में हो ना, तो तुम मेरे को सहायता कर सकते हो, मैं तुमको सहायता कर सकता हूं। तुम में भी कुछ कमियां होंगे और मेरे में भी कोई कमियां होगा, तुम मेरे को सुधार कर दो, मैं तुमको सुधार कर दूंगा, और हम दोनों मिलके इस समाज के लिए, आने वाली जनरेशन के लिए कुछ नया लेके आ सकते हैं जो समाज के हित के लिए होगा। तो इस कारण कोलैबोरेशन करने में प्रतिस्पर्धा नहीं होगी, संपर्क अच्छा रहेगा और समाज के लिए हम कुछ अच्छा कर पाएंगे। तो इसी कारण प्रतिस्पर्धा छोड़िए और कोलैबोरेशन करना, एक साथ मिलकर काम करना शुरू करिए, आपका भी प्रभाव कई गुना बढ़ना शुरू हो जाएगा। प्रभावशाली व्यक्तियों में सातवीं हैबिट जो सबसे ज्यादा देखा गया है वो ये है, they are life long learner. वो जीवन भर सीखते ही जाते हैं। जितना ही स्किल वो इकट्ठा कर ले, जितना ही ज्ञान, जितना ही नॉलेज वो इकट्ठा कर ले, उनको लगता है कम ही है, क्योंकि इस दुनिया के अंदर इतना ज्ञान है, इतना कुछ एक्सप्लोर करने को है, इतना कुछ जानने को है, आपको ये पूरा जीवन बहुत ही छोटा लगने लगता है ज्ञान के सामने। तो इसी कारण जो एक प्रभावशाली व्यक्ति होता है, जो एक सामर्थ्यवान व्यक्ति होता है, उसको पता होता है इस दुनिया के बारे में परनिंदा, पर चर्चा, लोगों के बारे में चर्चा करके फालतू में गवर्नमेंट, पॉलिटिक्स, राजनीति, इन सारे बारे में कि भाई सचिन को ऐसे बैट घुमाना चाहिए था, इन सारे बातों में ना पड़ के अपने ऊपर मनोनिवेश करो, अपना जो स्किल है उसको और ज्यादा निखारो, अपने आप को बेहतरीन बनाओ, जितना नॉलेज इकट्ठा कर सकते हो, जितना ज्ञान ले सकते हो, उसको लेके आने वाले पीढ़ी को पहुंचाओ, उसको रिफ्रेश करो, उनको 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 फिल्टर करो, भाई ये गलत गलत बोला गया था, अभी के समय में ये बदल गया है, इसको चेंज करके मैं ऐसे दे रहा हूं। ज्ञान लो, उसको फिल्टर करो और आगे वाले जनरेशन को उसको सही से प्रेरण करो। ये अगर करोगे ना, आपके प्रभाव बढ़ना शुरू हो जाएगा। वीडियो कैसा लगा, कौन सा पॉइंट आपको सबसे ज्यादा अच्छा लगा, कॉमेंट में जरूर बताना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे रहना। जय हिंद, जय भारत।